तो ये है ChatGPT, जिसे वन मिलियन लोगों ने लॉन्च के चार दिन के अंदर ही यूज कर लिया।
ChatGPT.
ChatGPT is.
GPT is.
ChatGPT.
And same audience के लिए Instagram को लग गए थे two months.
Tonight, we're taking a deep dive into the world of AI with a special focus on ChatGPT.
सो यहाँ पर मैंने PineScript 200 EMA strategy के लिए लिखा एंड आप देख सकते हो यहाँ हमारे सामने लाइव कोडिंग स्टार्ट हो गई है एंड यहाँ पर स्क्रिप्ट भी जनरेट हो चुकी है। Hello traders, welcome to another video. आज की हमारी ये वीडियो कंप्लीटली डिफरेंट टॉपिक पर होने वाली है। वैसे तो आप थंबनेल देखकर समझ गए होंगे, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे एआई के थ्रू हम trading कैसे सीख सकते हैं। एआई मतलब Artificial Intelligence. हम जो एआई देखने वाले हैं उसमें हमें सिर्फ क्वेश्चन टाइप करना है एंड विद इन थर्टी सेकेंड्स हमें आंसर देखने को मिल जाएगा। आज की ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है एंड आपके लिए बहुत हेल्पफुल भी होगी, because इसके बाद अगर आपका कोई भी डाउट होता है trading से रिलेटेड तो आप डायरेक्टली एआई में टाइप करके पूछ सकते हो। So let's get started.
I will be the one, I will be the one.
हम गूगल पर open A I dot com search करेंगे, वहां पे आप फर्स्ट लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये वेबसाइट ओपन होगी। हमें यहाँ वेबसाइट के टॉप पर ट्राई लिखा हुआ दिख रहा है तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होगा। पहले आपको ट्राई पर क्लिक करने के बाद साइन अप करना पड़ेगा, उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होगा। अब हमारे जो भी क्वेश्चन होंगे हमें यहाँ पर टाइप करना है एंड विद इन थर्टी सेकेंड्स हमारे सामने आंसर आ जाएगा। तो अब हम यहाँ पर कोई क्वेश्चन टाइप करके देखते हैं। अब हम यहाँ पर एक क्वेश्चन टाइप करते हैं, what should I learn in trading. ठीक है, यहाँ पर मैंने क्वेश्चन टाइप कर दिया है एंड एंटर कर दिया है। तो आप देख सकते हो हमारे सामने रिस्पॉन्स आना स्टार्ट हो गया है। सो फर्स्टली हमें यहाँ पर एआई ने बताया हमें technical analysis सीखना पड़ेगा, फिर सेकंड में हमें रिस्क मैनेजमेंट भी पता होना चाहिए, उसके बाद हमें फंडामेंटल एनालिसिस का भी पता होना चाहिए। फोर्थ नंबर पे हमारे सामने जो पॉइंट आया है उसमें trading psychology के बारे में बताया है एंड फिफ्थ नंबर पे हमारे सामने trading strategies आई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने ऊपर क्वेश्चन टाइप करा था and with in thirty seconds AI ने हमें बता दिया trading में हमें क्या क्या सीखना पड़ेगा। अगर आप कोई बिगनर है उसको नहीं पता है technical analysis क्या है तो सिंपली हम यहाँ पर टाइप करेंगे what is technical analysis and देखते हैं हमारे सामने क्या रिस्पॉन्स जनरेट होता है। तो आप देख सकते हो हमारे सामने रिस्पॉन्स जनरेट होना स्टार्ट हो गया है एंड यहाँ पर हमें बिल्कुल सिंपल इंग्लिश में रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। अगर किसी को बेसिक इंग्लिश भी आती है तो वो समझ सकता है। तो यहाँ पर हमें जो रिस्पॉन्स देखने को मिला है उसमें बताया हमें चार्ट पैटर्न सीखना चाहिए, trend line, moving average, oscillators and यहाँ पर और भी बहुत सारा कुछ लिखा है जो आप पढ़ सकते हो। अगर आपको ये वाला रिस्पॉन्स सही नहीं लग रहा है तो आप यहाँ पर वापस से जाके रीजनरेट रिस्पॉन्स कर सकते हो, तो अगेन आपको हर बार नया रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर हम कुछ और क्वेश्चन टाइप कर लेते हैं जिससे कि आपको भी थोड़ा आइडिया लग जाए हम कैसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम पूछ लेते हैं major components of Bank Nifty. यहाँ पर मैंने एंटर किया एंड आप देख सकते हो यहाँ रिस्पॉन्स जनरेट होना स्टार्ट हो गया है एंड अब यहाँ पर हमें कुछ ही टाइम में पूरे बैंक निफ्टी के कंपोनेंट्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो आप देख सकते हो हमारे सामने बैंक निफ्टी के कंपोनेंट्स आना स्टार्ट हो गए हैं। फिर सेकंड में H D F C bank, I C I C I bank, Kotak Mahindra bank, Axis bank and ऐसे ही हमें यहाँ पर बैंक निफ्टी के ट्वेल्व कंपोनेंट्स देखने को मिले हैं।
इसके बाद यहाँ पर एक क्वेश्चन और पूछ रहा हूं, तो आप यहाँ पर थोड़ा ध्यान से देखना। ये यहाँ पर मैंने लिखा है write a PineScript code for 200 EMA strategy. So ये PineScript कोड क्या है मैं आपको बता देता हूँ। PineScript कोड वो होता है अगर आपको कोई भी अपनी पर्सनल strategy बनानी है या फिर कोई strategy का कोड चाहिए तो उसके लिए हमें कोडिंग करनी पड़ती है। एंड अगर हम ये भी टाइप करते हैं तो वो कोड भी हमारे सामने यहाँ जनरेट हो जाएगा। सो यहाँ पर मैंने PineScript 200 EMA strategy के लिए लिखा एंड आप देख सकते हो यहाँ हमारे सामने लाइव कोडिंग स्टार्ट हो गई है एंड यहाँ पर हमारे सामने स्क्रिप्ट भी जनरेट हो चुकी है। तो आप देख सकते हो इसके अकॉर्डिंग हम strategy भी बना सकते हैं, हमारी पर्सनल strategy. एंड यहाँ पर हमें इन डिटेल बता भी दिया है इस 200 EMA को हमें कैसे यूज करना है। PineScript कोड ट्रेडिंग व्यू में हम यहाँ पर पेस्ट करेंगे। यहाँ आपको पाइन एडिटर देखने को मिलेगा बॉटम में, इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर पाइन एडिटर ओपन हो जाएगा एंड आप ChatGPT से कोड कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर सकते हो। एंड उसके बाद बस यहाँ पर हमें सेव पर क्लिक करना होगा, तो जो हमें पाइन एडिटर स्क्रिप्ट मिलेगी वो यहाँ पर पेस्ट हो जाएगी। आपको थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए कोडिंग का, या फिर आप किसी को जानते हो जिसको कोडिंग आती हो थोड़ी बहुत, एंड थोड़ा बहुत भी मॉडिफाई करना होगा तो वो करके आपको दे देगा एंड आपकी पर्सनल strategy रेडी हो जाएगी। तो इस एआई के थ्रू आप कुछ भी सीख सकते हो एंड कुछ भी बना सकते हो। अभी तो मैंने 200 EMA के लिए जनरेट किया है, आपको अगर कोई पर्सनल strategy भी बनानी है तो आप यहाँ पर टाइप कर सकते हो। एंड अगर आपको यहाँ पर ये कोड समझ नहीं आ रहा है तो आप वापस से रीजनरेट रिस्पॉन्स करोगे तो आपके सामने नया कोड जनरेट हो जाएगा। अब हम यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ हमारे सामने नया कोड जनरेट हो रहा है जो कि पुराने वाले से बहुत डिफरेंट है। तो ऐसे आप मल्टीपल रिस्पॉन्स जनरेट करके अपने लिए एक परफेक्ट कोड भी फाइंड कर सकते हो। मैं एक दो क्वेश्चन और पूछ लेता हूँ। यहाँ पर आप stoploss hunting के बारे में भी सीख सकते हो। तो हम यहाँ पर टाइप करते हैं what is stoploss hunting and enter कर देते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर रिस्पॉन्स जनरेट होना स्टार्ट हो गया stoploss hunting पे एंड कुछ ही देर में ये कंप्लीट भी हो जाएगा। तो ऐसे आप trading में किसी भी टॉपिक के बारे में समझ सकते हो। अगर आपका कोई और भी फील्ड है, आप प्रोग्रामर भी हो या आप कोडिंग भी करते हो, आपका कोई भी फील्ड हो, आप यहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकते हो, आपके सामने सारे रिस्पॉन्स जनरेट हो जाएंगे। तो ऐसे आप एआई के थ्रू trading सीख सकते हो। आपका कोई भी डाउट होता है तो आप डायरेक्टली यहाँ पर टाइप करोगे एंड आपके सामने विद इन 30 सेकेंड्स रिस्पॉन्स जनरेट होके आ जाएगा। अगर आप चाहते हो कि हम एआई का डीप यूज कैसे कर सकते हैं trading में, तो आप कमेंट्स में बता सकते हो। मैंने कुछ पर्सनल चीजें निकाली है इस एआई के थ्रू, अगर आप चाहते हो कि मैं वो शेयर करूं तो आप कमेंट्स में बता सकते हो। अभी ChatGPT इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है, इसीलिए आपको लाइव मार्केट के प्राइस एंड चार्ट्स देखने को नहीं मिलेंगे। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। सो इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching, see you in the next video.